Hello students, good morning. आपकी क्लास प्लस वन है और आपका लेक्चर है जो English literature का लग रहा है। तो इसमें हमने सेवन चैप्टर है जो लास्ट वीडियो में किया था, जिसमें मैंने आपको Sohrab और Rustum की जो सेकंड पार्ट है वो कंप्लीट करवाया था। उम्मीद है वो आपको समझ में आ गया होगा। आज हम उसके लॉन्ग क्वेश्चन है जो वो करने जा रहे हैं। फर्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है, how did Rustam agree to fight with Sohrab? कैसे एग्री हुआ था वो Sohrab के साथ फाइट करने के लिए? वो मान नहीं रहा था ना, क्योंकि वो बुजुर्ग हो चुका है, वो अपने फादर की जो देखभाल कर रहा था उसको ऐसा था कि किसी और को भेज दो, तो कैसे माना था वो? Rustam was living with his aged father in a village. वो एक गाँव में अपने एज्ड फादर के साथ रहता था। He got the message, king's message, उसको किंग का मैसेज मिला। He came to see the king, वो किंग के पास आया। He was told about Rustam's challenge, उसको Sohrab के चैलेंज के बारे में बताया गया। Rustam did not want to fight, Rustam जो है फाइट लड़ना नहीं चाहता था। He said that he had become old, वो कहता है कि वो अब बूढ़ा हो गया है। Moreover he had an aged father to look after, और इससे ज़्यादा ये है कि उसके फादर हैं जो वो, वो काफ़ी उम्र के हो गए हैं, तो वो उनके पास रहता है। He requested the king to find a younger champion, वो रिक्वेस्ट करता है किंग को कि आप कोई नया यंग चैम्पियन ढूंढ लो। But the king said that only Rustam could save the country, पर किंग कहता है कि अकेला रुस्तम ही इस कंट्री को बचा सकता है। Rustam, uh, Rustam called it a misfortune that Persia had no younger champion. Rustam कहता है कि पर्शिया की ये बहुत बदकिस्मती है कि उनको एक यंग चैम्पियन है जो नहीं मिल रहा। At last he agree to fight, और अंत में वो लड़ने के लिए मान जाता है। But he said that he would go to the battle as a plain soldier, पर वो कहता है कि वो लड़ाई के मैदान में तो जाएगा पर एक साधारण आदमी बन के जाएगा। He did not want anyone to know that old Rustam had to be called to fight a beardless youth. वो नहीं चाहता था कि कोई भी उसको ये जाने कि जो बूढ़ा रुस्तम है वो फाइट करने आया है, ब्रीडलेस मतलब बिना दाढ़ी के यंग आदमी जो है वो लड़ने के लिए आया। इस तरह वो लड़ने के लिए मान जाता है। सेकंड क्वेश्चन है, reproduced in your own words the dialogue between Sohrab and Rustam before they started fighting. Dialogue बताने हैं कि Sohrab और रुस्तम के बीच क्या बात हुई जब उन्होंने फाइटिंग को शुरू करने से पहले। Rustam was filled with the deep pity when he saw Sohrab. Rustam को बहुत दया आई जब उसने Sohrab को देखा। He did not want to fight such a handsome young and kill him. वो नहीं चाहता था कि वो इस हैंडसम यंग लड़के से लड़े और उसको मार दे। He advised him to leave the Tartar army. वो कहता था कि वो टार्टर आर्मी को लेके यहाँ से चला जाए। He invited Sohrab to come to Persia and be as a son to him. वो कहता है कि Sohrab उसका सन बन के आए और पर्शिया में रहे। Sohrab heard the mighty voice of Rustam. Sohrab है जो उसकी रुस्तम की आवाज़ सुनता है। He thought that the young man was trying to be sorry he thought that it was perhaps his father's. उसको ऐसा लगता है कि उसकी आवाज़ से कि उसके फादर हैं। He asked eagerly, वो उनको बेचैनी से पूछता है, are you not Rustam, क्या तुम रुस्तम नहीं हो? Now Rustam thought that the young man was trying to be clever. Rustam को सोचता है कि ये बच्चा तो बहुत क्लेवर है, चालाक बनने की कोशिश कर रहा है। He thought that Sohrab would withdraw from the fight if he knew the truth. उसको लगता है कि सौरभ है जो वो लड़ाई छोड़ जाएगा अगर उसने बता दिया कि वो रुस्तम है। So he did not tell Sohrab who he was. तो इस करके वो सौरभ को नहीं बताता कि वो कौन है। He challenge Sohrab to get ready for the fight. वो सौरभ को चैलेंज करता है कि लड़ाई के लिए तैयार हो जाओ। Thus the father and the son started fighting each other unknowingly. और तीन दोनों होते हैं जो फादर सन, वो अनजाने में आपस में लड़ाई है जो शुरू कर देते हैं। नेक्स्ट है जी, give an account of the fight between Sohrab and Rustam. लड़ाई बतानी है बेटा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि सौरभ एंड रुस्तम में लड़ाई कैसे हुई थी। Sohrab and Rustam drew their swords and fight began. दोनों अपनी तलवारें उठाते हैं और लड़ना शुरू कर देते हैं। They felt they kept fighting for three days and nights. दोनों तीन दिन और तीन रातें लगातार लड़ते रहते हैं। At last Rustam thought he was going to lose. अंत में रुस्तम को लगता है कि वो शायद कमज़ोर पड़ रहा है। He raised his sword, वो अपनी स्वॉर्ड ऊपर उठाता है। He shouted his war cry Rustam. वो शाउट चिल्लाता हुआ कहता है, रुस्तम का नाम लेता है। ऑन हियरिंग दिस, ये सुनते ही सौरभ वॉज अननर्व्ड। सौरभ जो होता है घबरा जाता है। ही ड्रॉप्ड his shed, उसका जो कवर होता है बचाने के लिए अपने आप को, शेल्ड, वो गिर जाती है। Rustam sword ran through his side. Rustam की जो स्वॉर्ड तलवार होती है वो उसकी तरफ दौड़ के आती है। He sank to the ground, उसके सौरभ के मारता है वो तलवार और वो ग्राउंड पे गिर जाता है। But he said that his father Rustam would avenge his death. But he said that, पर वो कहता है कि उसका फादर है जो रुस्तम है, वुड इवेंज हिज डेथ, उसका फादर रुस्तम इस बात का बदला लेगा। रुस्तम फेल्ट अमेजेंट, रुस्तम हैरान होता है। His eyes fell on the stone tied on Sohrab's arm. उसकी आँखें आँखें जो होती हैं वो सौरभ के बाजू पर बंधे हुए स्टोन पे पड़ती हैं। He took Sohrab in his arms and cried. वो सौरभ को अपनी बाहों में उठाता है और पूछता है, ओ my son, I am Rustam. कहता मैं ही रुस्तम हूँ। He broke down and could not speak. वो गिर जाता है और कुछ नहीं बोल पाता। Sohrab comforted his father. Sohrab जो होता है अपने फादर को तसल्ली देता है। He expressed his last wish. वो अपनी लास्ट विश बताता है। He requested his father to carry him to his home and burn bury him there. वो क्या अपने फादर को रिक्वेस्ट करता है कि वो उसके उसको अपने घर पे ले जाएं और वहाँ उनको दफना दें। He wish to be remembered as a son of Rustam. वो चाहता होता है कि उसको लोग सन ऑफ रुस्तम के नाम से याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा Sohrab का character sketch. Give a character sketch of Sohrab. Sohrab was a very brave and handsome young youth, बहुत ब्रेव था वो। He was the son of mighty Rustam, Rustam का बेटा था। He did not know who his father was, वो नहीं जानता था उसके फादर कौन है। Once a young warrior challenge to Sohrab to fight with him, जब एक बार एक योद्धा उससे लड़ाई करने के लिए चैलेंज करता है, बट बिफोर फाइटिंग, पर लड़ने से पहले he wanted to know Sohrab's parentage, पर लड़ने से पहले वो योद्धा Sohrab के जो माता पिता उनके बारे में जानना चाहता है। Sohrab had to hung his head in shame, Sohrab जो अपना सिर झुका लेता है शर्म से, because he did not know the name of his father, क्योंकि उसको अपने फादर का नाम नहीं पता होता। He ran to his mother, वो अपनी मदर के पास जाता है। He came to know from her that he was Rustam son, उसको वहाँ से पता चलता है कि वो रुस्तम का सन है। His heart filled with pride, उसका जो सीना होता है गर्व से चौड़ा हो जाता है। He set out at once in search of his father, वो अपने फादर की सर्च के लिए निकल पड़ता है। He reached Persia, वो पर्शिया पहुँचता है। Rustam meet him in the field, field of battle, Rustam उसको लड़ाई के मैदान में मिलता है। But he did not know that Rustam was his own son, पर रुस्तम को ये नहीं पता होता कि Sohrab उसका सन है, बेटा है। Sohrab was slain by his father, Sohrab जो होता है वो अपने फादर द्वारा मारा जाता है। It was too late when the father and the son came to know of the reality, बहुत देर हो चुकी होती है जब दोनों बाप बेटों को असली रियलिटी का पता चलता है कि वो दोनों सच में बाप बेटा हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, give the character sketch of Rustam. Rustam का करेक्टर स्केच बताना है आपको। Rustam was a great soldier of Persia, Persia का एक बहुत बहादुर सैनिक था। He was very brave and fearless, बहादुर और बिना डर के था। He was called the shield of Persia, उसको शील्ड, पर्शिया का शील्ड बोला जाता था। He saved his country for foreign inva-, foreign invasions many a time, उसने अपनी कंट्री को जो फॉरेन के बाहर के देश से बाहर के लोग आके आक्रमण करते थे उनसे बहुत बार बचाया। The king of Persia was very proud of him, king Persia के किंग को उस पर बहुत प्राउड था, गर्व था। He felt safe as long and Rustam was with him, वो अपने आप को सेफ फील करता था जब वो रुस्तम के साथ होता था। Once Rustam went to Tartar, एक बार रुस्तम टार्टर जाता है। He met a princess there, वहाँ पर एक राजकुमारी को मिलता है। He fell in love with her and married her, उससे प्यार हो जाता है, उससे शादी कर लेता है। But Rustam had to leave her soon after, पर जल्दी ही रुस्तम उसको छोड़ के चला जाता है। मैनी ईयर्स लेटर, बहुत साल बाद the Tartar invaders Persia, Tartar के लोग होते हैं जो पर्शिया पे आक्रमण कर देते हैं।
Rustam was called to defend the country. Rustam को कंट्री को बचाने के लिए बुलाया जाता है। The Tartars was were led by a beardless youth. Tartar की जो आर्मी होती है उसको कौन लेड कर रहा होता है? ब्रीडलेस यूथ मतलब Sohrab. Rustam killed this young youth in single combat. Rustam जो होता है अकेला ही उसको मार देता है। He was shocked when he comes to know that the young was his own son. उसको बहुत सुन के हैरानी होती है कि जिसको उसने मारा वो कौन था, उसका खुद का बेटा था। ठीक है बेटा, उम्मीद है ये आपको पांचों क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। अगर फिर भी कोई प्रॉब्लम लगती है बेटा इन क्वेश्चंस में तो आप मेरे को कभी भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। ओके बेटा, नेक्स्ट वीडियो में हम इसके शॉर्ट क्वेश्चंस करेंगे, तब तक आप यहाँ तक इन वीडियोस को अच्छे से समझ लो। Okay okay, bye bye.